हेलो फ्रेंड मैं निल्मा सींग आप सबका अपना चैनल मेरा बगीचा में सागत करती हूं आशा करती हूं आप लोग अथ्य से होंगे स्वास्थ होंगे अपने अपने कामांब्यस्थ होंगे मैं भी ठीक हूं आज मैं एक चीज की जानकारे आप लोगो बताने जा रही हूं आशा करती हैं आप लोग को यह जानकारी आच्छा लगेगा यह देखिए यह मैंने लकडी का एस्टेंड बन बाया है अपने पॉट सब को रखने के नहीं यह देखिए इक पलाय है और यह स्टेंड नीचे मैंने बन वाया आलिया है क्योंकि अब भारिस का समय है दूप है धूप बारिस से लकडी कम शड़ने लगता है ठेरा हो जाता है इसके लिए मैंने प्लैस्टिक करoter्य प्रवाव नहीं पढ़ेगा बारी सर्धूब से उसमें अपने पौर्ट्स अभी अच्छा से यह देकि इतना लंबा यह मेरा मैंने इस लग्ड़ी को खरदा नहीं है मैंने वेस्ट से इसको बनाया है मेरा पलंग था पलाई का तो वह बीच से थोड़ा से लच गया था पुर तो यह सर जाता पारिश धूप में तो मैंने कार्पेंटर को बुला के मैंने अपना इस्टेन पॉट रखने के लिए यह बनवा लिया मैं दो तीन इस्टेन में बनवाया है उसमें इसी तरह से अपना प्लास्टिक विछा के अपना पॉट सब को सजा दी हूँ इस तरह से मैंने सबको अभी गर्मी आ रहा है तो सबको नजदीक नजदीश करके जैसा कि मैं आप लोग को बोलनी हूँ कि मैं कुछ दिन के बाद यहां से चले जाओंगी तो धाय महिना के लिए तो मैं उसी के विवस्था कर दे रही हूं सब प्रांट सबको नजदीक नजदीक रख सबको रख रहे हूं कि अलग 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 रखने से धूप ज्यादा लगता है और सटाक रखने से सभी प्लाट अच्छे से चलते हैं इसमें देखिए अभी कितना हर्याले गुरू थे आप सभी अपड़ा जीता सब में सूट बढ़ने लगा फ्लावर स्टार्ट हो गया है साम मैं आयों वीडियो बनाने के लिए Windsor ज्दूबश ब्रता है एक शोबा में ज़्यादा काम रहता है घर का पुल तोर के पुजा के लिए लेके चलियाती हूं पानी देती हूं इतना महीं समय एक घंटा मेरा लग जाता है इसलिए मैं अभी साम को वीडियो बनाने के लि हो तो लाइक कर दीजिए चेर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए ले लाइक अंदवा देजिए परकि में जो को भी वीडियो बनाऊंगी इसका नोटिफिकर्स आप सब लोको मिलता रहे हैं मेली माशेंग का प्यार बड़ा नमस्कार धन्यवाद